असलाम वालेकुम आज मैं आपको बगार चीज के बगार अवन के पिज़ा क्रेस्पी बनाना सिखाऊंगी यह हम बहुत ही असान तरीके से बनाएंगे और लो बचट में बनाएंगे इन्शाला यह पिज़ा बेकरी से 10 कुना बेतर हम बनाएंगे तो चलते हैं अपना बहुत मज़े का पिज़ा बनाने के लिए यह देखें पिज़ा बनाने के लिए मैंने एक बड़ी सी प्रात ले लिए कोई खुला सा बर्तन लेजिएगा एक कब मैंने मेदा लिया में चान के डालेंगे बिना चान या मेदे का इसमाल नहीं करेंगे कोई भी आपका घर में जो चा अजार से असानी से आपको मिल जाएगी एक टेबल स्पून भार के डालूंगी इसके अंदर यह खमीर का काम करती है मेदे को फुलाती है दो से तीन टेबल स्पून कुकिंग ऑल के डालूंगी यह हम बगयर अंडे के डो रेडि करने वाल इसमें कोई हम मिल्क पोडर का इस्वाल नहीं करेंगे ना ही अंडे का इस्वाल करेंगे जो हमारे घर में चीज़े हैं उसी से हम यह पिजाज रेडि करेंगे अच्छी तरह हम हाथ के साथ सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे थोड़ा-थोड़ा नीम गरम पाणी डालकर हम इसको गूद लेंगे इसकी डो बना लेंगे ना हम ज्यादा सहथ कुन लेंगे अच्छी तरह हमने डो को गूदने तक्रीबर इसको 4-5 मिंट अच्छी तरह हम मसल मसल के गूंद लेंगे अक्सद लोगों की शिकाइफ होती है कि अंदर से आज़s की स्मेल आती है पिस्जा वगेरा के अंदर से तो ये जो आज़s टे अंदर डालते हैं इसको हम इस तरह हाथ के साथ मसल मसल के गूनेंगे तो पिज़े के अंदर से इसकी स्मेल कभी भी नहीं आएगी वन डिवर स्पून इसके अंदर कुकिंग और डालकर अच्छे तरह इसको गूंद लेंगे इन्शाला इस रेस्पी को देखने के बाद जो पहली बार में ही पिज़ा ब्रहेंगा तो उसका परफेक्ट बनके रैडी हो जगे इतनी यह असान रेस्पी आपको मैं बताने जा रही हूँ यह देखें डो हमारी राडी हो गए इसको मैं एक डब्बे में आईल लगा कर रखतूंगी एटाइट वाला कोई डखन वाला आप लेजीगे का डब्बा उपर हम डखन देकर इसको एक घंटे के लिए sorry आदै गंटे के लिए इसको हीट वाली जगा पे रखेंगे डो हमारी रेस्ट हो गई है आदै गंटे के लिए अब इसकी मैं पिज़े वाली रोटी बेल लोंके जितना हमारा पिज़े का सांचा होगा उसी के मताबद हम बेल लेंगे थोड़ा सा मेदा रस्ट करेंगे और बेलन के साथ अच्छी तरह हम बेल लेंगे यह मैंने एक पिज़ा पैन ले लिए यह मिडियम साइज का है इसके अंदर अपनी जो रोटी बेली है वो डालेंगे हम और हाथ के साथ इसके किनारें के सेट कर लेंगे और इसके ओपर डखन देकर इसको आदा घंटे के लिए और हम रेस्ट के लिए रख देंगे जितनी देर में हमारी डो रेस्ट के लिए पड़ी है इसकी हम चिकन की स्टपिंग त्यार कर लेते हैं जिसके लिए मैंने एक फ्राइपान लिए इसके अंदर एक से दो टेबर स्पून कोकिंग ओल के डालूंगी आयल हमारा गरम हो गया यह लहसन अदर का पेस्ट है वां टेबर स्पून यह इसके अंदर डाल कर इसको हलका सा हम ब्राउन कर लेंगे यह मैंने चिकन लिया चिकन ब्रैस्ट लिया इसके छोटे-छोटे क्योब कर लिया है यह डाल देंगे इसके अंदर और इसको हलका सा हम ब्राउन करेंगे ज्यादा हम ब्राउन नहीं करेंगे इसके अंदर हाफ टीस्पून जितना सिर्का ढालेंगे सिर्के से हमारा चिकन बहुत ही सॉफ्ट हो जाएगा हाफ टीस्पून इसके अंदर चिली फ्लेक्स ढालूंगी क्वाटर टीस्पून इसके अंदर तिक्का मसाला ढालूंगी quarter teaspoon इसके अंदर सुरफ मिर्ज डालेंगे quarter teaspoon हल्दी जाएगी quarter teaspoon ही इसके अंदर नमक जाएगा इसको और भी super tasty करने के लिए चटपटा सा करने के लिए मैं इसके अंदर half लेमू का रस डालूंगी one tablespoon जितना इसके अंदर लेमू का रस डाल लें अच्छी तरह भूल ले यह देखे जी चिकन हमारा ready हो गया यह देखे माशाइलला कितना soft हो गया अगर आपके पाद सिर्का नहीं तो आप एक चमच बर कर दही डाल सकते है उससे भी चिकन बहुत ही sof nouveaux हो गया यह देखे जी माशाइलला कितना यह भूल गया अब मैंने एक फॉग लिया उसके साथ हम इसके अंदर निशान लगा लेंगे सुरा कर लेंगे अगर हम सुरा नहीं करेंगे तो जब हमारा पिजा बेक होगा तो अंदर से ऐसे फुला होगा वो जब बी अच्छा नहीं लगेगा ये सुराह करने बहुत ही ज़रोरी होते हैं ये देखें डोख हमारी कितनी अच्छी से हमने गूंदी थी कितनी मज़े की राइस हो गई है सारे सुराह मैंने कर लिए अप बारी आती है पिज़ा सॉस की तो पिज़ा सॉस हम इसमाल नहीं करेंगे क्योंकि हम घर की चीजों से ही बनाने वाले हैं यह पीजा इसके लिए मैं टमाटो केचप लोगी एक चमच बार के हम सारी साड़ों पर लगा लेंगे बस हमने जो इसके किनारे हैं उस पर नहीं ही लगाएंगे बस सेंटर में ही लगाएंगे यकीन माने यह इतनी असान तरीके से मैं आपको रैस्पी बनाना सिखाऊंगी कि आप जब बनाएंगे तो आपको खुद को यकीन नहीं होगा कि हमने इतनी जटबट पिज़ा क्रेस्पी बना के रैडी कर लिया है यह देखें जो चिकन मैंने बना के रखा हुआ था वो इसके उपपर डालेंगे अच्छी तरह हम स्टफ करेंगे जब एक बार आप इस पिज़े को बना के खाएंगे तो इंशाला आप चीज वाले पिज़े को भी बोल जाएंगे इतना मसे का बनता है और इतना सुपर टेस्टी बनता है अब बार यह चीज की, तो चीज हमारे पास नहीं, ना ही हमने चीज का इसमाल करना है, तो उसके लिए मैं यह अंडे लेऊंगी, तीन अदद अंडे लोँगी इसके अंदर थोड़ा सा टेस्ट देने के लिए ग्वाटर टीसपून काली मिर्च दालूगी क्वाटर टीसपून चिली फ्लेक्श दालूगी क्वाटर टीस्पून नमक डालूगी और अच्छी तरह चमच के साथ इसको हम बेट ले कर लेंगे ये देखें जी चीज की जगा भी हमारी पूरी हो गई है यह मैंने कुछ सबजियां लिए यह प्यास लिए है थोड़े लंबाई में काटके यह डालेंगे थोड़ी सी शिमला मिर्च लिए है जो लंबाई में मैंने काट लिए है यह उपर लगाएंगे थोड़े से मैंने टमाटर लिया जो लंबाई में काट लिया है ये लगाएंगे उपर इससे बहुत ही प्यारी लुकाएगी हमारे पिजा की जुरूरी नहीं यही सबजिया ले आपके पास जो भी है वो ले सकते हैं ये जो हमने अंडो को बीट करके रखा था ये उसके उपर डालेंगे एकदम से सारा इस पिजे को पर नहीं डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और एहतियात कीजिएगा किनारों तक ना जाए बस सेंटर में ही रहे ये कि ये उपर थोड़ी सबजियां आउट डाल देंगे ये थोड़ी सी औरगिनल ही है ये पूरी तरह आप्शनल अगर आपके पास है तो अगर नहीं तो इसको स्किप भी कर सकते हैं थोड़े से चिली फ्लेक्स उपर डालोंगे मैं इससे बहुत ही मज़े का टेस्ट आएगा हमारे पीजा का तो हमारा पीजा रैडी है बेकिंग के लिए तो चलते है इसको बेक करने के लिए ये देखें बेक हम बगार अवन के क कड़ाई में तो कड़ाई को पहले मैंने 10 मिनट के लिए प्रेहिट का लिया था नीचे डखकन राक लें को इस चैंड राक लिए वो रखना जरूरी है ड्रेक्ट हम नहीं कड़ाई के अंदर रखेंगे अपनी पिजे को इसके अंदर रखें और डखकन देकर इसको 15-20 मिन अपने बीडियम लोग फिलेम पर लेंगे कितना प्यारा और कितनी अच्छी इसकी लूक आहिए और कितना गोल्डन सा उपर से कलर हो गया है पिजा हमारा परफेक्ट तरीके से बन के रडी हो गया देखिए मांशला लागी नहीं रहा कि हमने बिना चीज के यह पिजा बना इस रेस्पी को ज़रूर प्राइ किजिएगा इन्शाल्ला आपकी फैमिली कप को बच्चों को बेहद ये पिज़ा पसांदाएगा वो रोज इसकी फर्मेश करेंगे इसी तरह का पिज़ा बनाने के लिए अब मैं इसको कट करती हूँ छुरी के साथ हम कट कर लेंगे अगर आपके पास पिज़ा कट रहा है तो उससे काट लें यह देखें माशनला कितना नीचे से भी यह कितना प्यारा पग गया और कितना प्यारा से इसका कलरा काकी करती हुए आपको मेरी recipes बहुत पसंद आ रहे हैं अगर आपको मेरी recipes पसंद आ रहे हैं तो please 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 फटाफर से मेरे चैनल को subscribe करें तो साथ में जो bell का button है उसको जरूर प्रेस करें उसी से मेरी हर new video सबसे पहले आपको free में देखने को मिलेगी नेक्स वीडियो क्लियला पीस